प्रदेश के अलीगा जनपद में एक मजजित के सामने से बरात निकलने को लेकर हुए बवाल के बाद दो समदाय में तनाव की स्थिप पैदा हो गई पुलिस ने इस मामले में कई लोगों के खिलाफ एफाईयार दर्ज करा दी और इतियात के तोर पर इलाके में भारी पुलिस परल तैनाद कर दिया गया टपल थारा छेतर के अंतरगत आने वाले गाओं नूरपुर में दलिस समदाय के लोगों ने आरोप लगाया की मुस्लिम समदाय के लोग उन्हें पिटारित करते हैं यहां तक ही गाओं में उनकी बरात नहीं चड़ने दी जाती जिसके चलते करीब सो परिवार यहां से पलाइन कर रहे हैं दलितों ने अपने घरों के बाहर यहां मकान विका हुए लिखा दिया मामला सुर्कियों में तब आया जब बीती 26 माई को गाओं के निवासी अंसुचित जाती के ओंप्रिकास की दो बेटियों की साधी थी वहीं इस दोना संपरदायक्स बिसेश की भीर ने बरातियों पर लाटी डंड़ों और रोड से हमला कर दिया जिससे गाड़िये छतिकर्स हो गए और दो बराति गंबी रूप से गायल हो गए पीडितों के मताबिक आज गाओं में 800 से अधिक मुस्लिम परवार हैं तो वहीं हिंदू परवारों की संक्या सो बताई जा रही है आबादी अधिक होने की बज़त से ये लोग इलाके में अपनी मनमानी करने लग जाते हैं उनका कहना है कि मुसल्मानों के अक्टाचारों से परेश्टान होकर अपने घरों के दर्वाजें पर मकान विकावू लिख दिया ताकि खरीदार मिल जाए और हम किसी सुरुष्चित जगह पर घर बसा सकें कुछ दिन पहले AIMIM OVC के यूथ ब्रिगेट के प्रदेश अध्यक्ष सेयद नाजिम अली ने दमकी देते हुए कहा कि नूर्प्र में नमासत होगी लेकिन हिंदूओं को वहां बरात नहीं निकलने दिया जाएगा तो इस पर प्लतरवार करते हुए अलीगर के भारती जंता यूवा मोर्चा के दिला अध्यक्षिन मुकेस लोधियर त्वीट करके कहा था कि अंसुचित समाज के लोगों की बरात नहीं निकलने दी जाएगी तो मस्जिद में हन्वान 40 का पार्ट करेंगे दकर निसिन समा ने कहा कि वह अपने बयान पर काइम है यदि नाजिम जैसे लोगों ने भड़काव बयान दिया है तो ऐसा नहों कि मस्जिद की जगह बरात घर नजर आए वही इससे बरात निकले ये लोग माहोत खराब करने की कोशिज करना चाहते हैं तो आपको कैसा लगा हमारे वीडियो कमेंट बॉक्स के लिए जरू बता हैं देख चरहें वीके निवीज धन्यवाद